Hello दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का। उम्मीद है सब लोग अच्छे से होंगे। थोड़ा सा सेशन जो है गैप करके आज जो है पोस्ट कर रहे हैं, बट कोई नहीं, कोशिश जारी है। लाइव में जो है आपकी हेल्प की गई है, उम्मीद है आपको हेल्प हुआ होगा। आज एक दो एसएल भी हुए। सो ऑलवेज हमारा रिस्क रिवॉर्ड जो है अच्छा रहता है। सो हमारा जो एम टू एम है वो ठीक ठाक हो जाता है, क्योंकि हमेशा ये हम मान के चलते हैं कि स्टॉप लॉस छोटा ही रखने में ज़्यादा भलाई है। अब हम लोग बात करेंगे कल के ट्रेड की। कल जो है मार्केट किस साइड ट्रेड कर सकता है, वो कौन सा जो ऑप्शन का जो लेवल है इंपॉर्टेंट है, वो कौन सा स्ट्राइक प्राइस है जिसमें हमें बाई करके ज़्यादा जो है फायदा होने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों banknifty का जो है रेजिस्टेंस मैं आपको बता दूं 41,350 का जो है रेजिस्टेंस है और सपोर्ट है दोस्तों 39,835 का। अगर आपने पिछले तीन दिनों से गौर किया होगा जब मैंने सेशन दिया है तो आपको एक मैंने ब्लू लाइन जो है बहुत पहले से ड्रॉ करके रखी हुई है और आपने देखा होगा कि मार्केट चाहे कितना भी वॉलेटाइल था लेकिन इस लेवल को उसने वॉलेट नहीं किया। इस लेवल पर टच करके जब जब मार्केट गया है एक अच्छा खासा मूव दिया है। अगर कल भी आप देखेंगे तो इस लेवल से आज आप देख सकते हैं कि मार्केट कहाँ पे है, है ना। तो आपने देखा ये लेवल कितना इंपॉर्टेंट है और यही दोस्तों ऐसे ही लेवल मैं अपने क्लासेस में सिखाता हूँ। आज banknifty में मैंने सुबह में जो है चालीस जो 600 का जो समथिंग जो आज लेवल दिया था, राइट नो मेरे मेमोरी में नहीं है क्योंकि काफ़ी सारी कॉल दी गई है, बट मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर लेके चलना चाहूँगा और वहाँ पे जो है दिखाऊंगा। और मैंने आपको जो है क्लियर कट जो है एक आपको बात बताई थी कि यहाँ पे 40,675 का जो है रेजिस्टेंस है और इसके ऊपर ही शॉर्ट कवरिंग आएगी, अदर अगेन यहाँ से सम डाउन साइड आएगा। और आप देख सकते हैं दोस्तों हाई कितना लगा 40,678 और मैंने क्या लेवल दिया था 40,675। आप देख सकते हैं कितना पिन पॉइंट का लेवल है, मात्र तीन से चार पॉइंट सिर्फ ऊपर गया है। और हमारा रूल क्या कहता है मैं आपको कई बार बताऊं कि अगर मैं इस टाइप के पिन पॉइंट रेजिस्टेंस देता हूं उसी लेवल पे सेल करना है या पांच मिनट की कैंडल का वेट कर लेना है और उसके हाई के बैक में ऐसे डाल के ठोक दो। कितने पॉइंट गिरे यहाँ से, वन साइडेड 500 पॉइंट की जो है यहाँ से गिरावट आई। तो टॉप पे ठोकने का दोस्तों मजा अगर लेना है तो आपको सीखना होगा और वो भी निफ्टी व्यू की क्लासेस से। यहाँ पे आपको वो मिलेगी सारी जो नॉलेज जो बिल्कुल आपको एक परफेक्ट ट्रेडर बनाने के लिए जरूरी है। बाकी टाइम पास करने के लिए तो बहुत जगह है, लेकिन अगर आप जेन्युइन हैं और अगर आपको यहाँ कुछ बनाना है तो उसके लिए सिर्फ यही जगह है। अब हम लोग बात करेंगे दोस्तों कल के सेशन के लिए कि किस हिसाब से मार्केट में हमें काम करना है। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे banknifty ने एक काफ़ी अच्छा खासा जो है पैटर्न बनाया हुआ है और उसका ब्रेकआउट कर दिया, ठीक है। और इसके हिसाब से इसके जो टारगेट आते हैं पहले 41,230 तक के और इसके बाद 41,600 फॉलोड बाई 42,000 तक, और वो एक से दो वीक में पॉसिबल है कि टारगेट आ सकते हैं।
तो यहाँ से ये वो टारगेट है जो कि आपके अचीव हो सकते हैं। और मैंने सेकंड इनिंग में जो है एक बाई कॉल भी दिया था, लेकिन ड्यू टू स्मॉल एसएल दस रुपये के एसएल से वो कॉल हमारा नहीं मतलब चला, क्योंकि वो स्टॉप लॉस होने वाला था। और I think कई लोगों का हुआ भी होगा, लेकिन मैंने उसको बोला कि आप सेफ के लिए एग्जिट हो जाइए, लेकिन वो कॉल डबल हो गई क्योंकि वो इसी पैटर्न पे था। लेकिन एक बार कॉल जब गलत हो जाती है तो फिर उसको जो है दोबारा एंट्री हम नहीं कराते हैं, रूल है। बट हमने पेयर के लिए, पेयर के साथ जो है BankNifty की ऑप्शन कॉल दी हुई है और उसी में जो है आपको सबसे बेहतरीन प्रॉफिट होगा। कॉल मैं एक बार अगेन रिपीट कर दे रहा हूँ जो भी लोग इस सेशन को देखेंगे। बाकी नेक्स्ट डे से लाइव के लिए आप टेलीग्राम पे जरूर जुड़िएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है या at the rate Nifty view search करके ज्वाइन हो जाइएगा। यहाँ पे आप कल ओपनिंग के साथ भी बाई कर सकते हैं। चार इकतालीस हजार की कॉल जो है बाई करनी है एक लॉट चार सौ बाईस रुपये में, और दो लॉट सेल करनी है इकतालीस छः सौ की, एक सौ नवासी रुपये के आसपास जो इसका रेट है। अब देखिए हो सकता है कि कल गैप अप हो या गैप डाउन हो तो कोई दिक्कत नहीं है, जितना यहाँ पे चेंज होगा ना उतना यहाँ पे भी चेंज होगा, सो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप कहीं भी एंट्री बना सकते हो। अगर आपने मौका मिस कर दिया तो अगले दिन आप टारगेट नहीं आएगा इमीडिएटली कि 500 पॉइंट तो गैप अप होगा नहीं। अगर 500 पॉइंट गैप अप होगा तब तो कोई जगह नहीं होगी, लेकिन नॉर्मल मार्केट अगर सौ डेढ़ सौ पचास रुपए के रेंज में रहता है तो आप जरूर एंट्री बना सकते हैं। अब देखिए अगर मार्केट में सर्वाइव करना है ना तो आपको स्ट्रेटजी बना के काम करना होगा, ठीक है, वो भी इस टाइप के वोलेटाइल मार्केट में। आप लोगों को याद होगा अदानी इंटरप्राइजेस का जो मैंने पेयर ऑप्शन दिया था, अस्सी हजार रुपये तकरीबन का जो है पर लॉट प्रॉफिट हुआ, जिसने भी पूरा होल्ड किया, और उससे भी ज्यादा अगर किसी ने होल्ड किया तो उसको और जो है होल्ड करने में मजा आया है। आप लोग चेक कर सकते हो स्क्रॉल करके मैंने कौन सी कॉल दी थी और कितनी जो है जबरदस्त आपको गेनिंग हुई। जिन लोगों ने लिया था वो लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, और कमेंट में hashtag NiftyView Abhishek जरूर जो है टैग कीजिएगा, या NiftyView tomorrow जरूर जो है टैग कीजिएगा, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। ये कॉल जो है आप नोट कर लीजिएगा, इसके हिसाब से आप एंट्री बना सकते हैं अगर आप बिल्कुल सेफ चाहते हैं। और बाकी जो लोग नेकेड लेना चाहते हैं वो अपने इस हिसाब से स्टॉप लॉस को फॉलो करेंगे, और जो लोग एफ एंड ओ के थ्रू ट्रेड करते हैं केवल फ्यूचर के थ्रू, वो लोग अपना चालीस हज़ार दो सौ का क्लोजिंग बेसिस पे एसएल मेंटेन करके, अगर आपने एंट्री किया यहाँ पे तो चालीस दो सौ का लेवल है, अगर इधर कहीं एंट्री किया तो, और अगर आप चालीस सात सौ बीस सात सौ पच्चीस के ऊपर जो है शॉर्ट कवरिंग बनेगी तो आपके लिए जो एसएल होगा वो पाँच सौ पचहत्तर का होगा, ठीक है। पहला टारगेट जो इकतालीस हज़ार के आसपास होगा, यानी कि चालीस हज़ार नौ सौ पैंसठ, नौ सौ सत्तर, इकतालीस हज़ार के पास बुक करेंगे, और सेकंड टारगेट जो होगा इकतालीस पाँच सौ का होगा। ये यहाँ से BankNifty के टारगेट जो है दिख रहे हैं। अब हम लोग चलते हैं दोस्तों निफ्टी पे। निफ्टी का जो है पैटर्न देखते हैं। निफ्टी में हालांकि थोड़ी सी वोलेटिलिटी मोमेंट जो है कम आया हुआ है, लेकिन स्टिल जो मैंने एक यहाँ से अपनी एक लाइन डाली हुई है डिमांड लाइन, इससे काफी अच्छा जो है बेहतरीन हमें सपोर्ट देखने को मिल रहा है। तो कल के लिए जो रेजिस्टेंस होगा वो होगा सत्रह हज़ार आठ सौ पचासी और सपोर्ट होगा सत्रह हज़ार चार सौ पैंतीस। इसके लिए भी मैंने पेयर कॉल दी है, वो भी कॉल अभी डिस्कस करूंगा। और अगर उस पर और ज़्यादा आपको नॉलेज चाहिए, इस टाइप की स्ट्रेटजी खुद से बनानी हो तो उसके लिए आप हमारे बैचेज में आइए, आपको सारी स्ट्रेटजी भी सिखाई जाएगी कैसे बनाई जाती है, ताकि आप एक सेफ यहाँ से काम करके और डेली जो है एक अच्छा खासा प्रॉफिट बना सके। बाकी कोई क्वारी होगा, कोई क्वेश्चन होगा तो जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो निफ्टी का जो रेजिस्टेंस है वो है सत्रह हज़ार आठ सौ पचासी और सपोर्ट है सत्रह हज़ार चार सौ पैंतीस का। अब देखिए निफ्टी में किस हिसाब से फॉर्मेशन हुआ है, पाँच मिनट का जो है टाइम फ्रेम, इसको जो है मैं थोड़ा सा यहाँ पे चेंज कर देता हूँ ताकि बेटर जो है यहाँ पे पिक्चर आता हुआ दिखाई दे। तो निफ्टी भी यहाँ से एक कह सकते हैं कि रफली एक पैटर्न ही बना रही है यहाँ से, और इधर साइड निकलने पे तेजी आएगी। वैसे पैटर्न जो ऊपर की तरफ ज़्यादा इशारा कर रहा है, अगर सत्रह छः सौ पैंतालीस तोड़ने लगा तो एक अच्छी खासी मूव हमें देखने को मिल सकती है, जो कि इसको आठ सौ, आठ सौ पंद्रह तक और अनदर आठ सौ पंद्रह निकालता है तो नौ सौ तक हार्डली जो है लेके जाएगी। तो निफ्टी में भी यहाँ पे बाइंग की जो है फॉर्मेशन दिख रही है, अच्छी खासी जो है यहाँ पे मोमेंट आ सकते हैं निफ्टी में, फोकस करके चलना है। अगर 645 टूटता है तो यहाँ से लॉन्ग करेंगे, अगर ये कहीं आके रिट्रेस होकर नीचे आता है तो 550 के पास लॉन्ग करेंगे। अब सेल तभी करना है जब ये 500 का लेवल ब्रेक करके डिसाइसिवली 5 से 10 मिनट नीचे ट्रेड करेगा, अदरवाइज सेल मत कीजिएगा। आप लोगों को याद होगा जब मैंने सेशन दिया था, कितने दिन पहले दिया था, तीन दिन पहले, घबराने का नहीं, अब बाजार नहीं गिरेगा। और वहां से आप देख लो कि कितने दिन मार्केट में रैली हुई है। सिर्फ बजट के दिन वो भी ऊपर जाके गिरे हैं, न कि डायरेक्ट जो है गिर गए हैं। ठीक है, बजट के दिन भी जो है रैली हुई है और बजट के लिए भी मैंने बोला था कि बजट ठीक ही ठाक होगा और यहाँ से हमें बाई ही करना है जब हम लाइव आए थे मॉर्निंग में। ठीक है, टाइम नहीं था ऑफलाइन में वीडियो देने का, तो मैंने आपको दिया था यहाँ पे वन डे एगो। आप इसको सुन सकते हैं मेरी बातों को, ताकि आपको बिलीव हो कि मैं जो कह रहा हूँ वो सही है। बाकी जो लोग पहले से सुने हैं वो कमेंट करके बता देंगे सही है गलत है, तो और अच्छा होगा। लोगों का जो है थोड़ा सा डायरेक्ट जो है उनको यहाँ से व्यू मिल जाएंगे और उनके टाइम से बच जाएंगे। तो निफ्टी का लेवल दे दिया मैंने, व्यू दे दिया, 17,500 मेक एंड ब्रेक लेवल है। यहाँ तक जो है आपको बाइंड डिप करके चलना है। 500 जब ब्रेक हो गए, मार्केट इसके नीचे प्रॉपरली ट्रेड न करे तब तक आपको सेल नहीं करना है। और 815 के ऊपर एक अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग बनेगी जो कि अट्ठारह हज़ार, अठारह हज़ार पच्चीस तक लेके जा सकती है, ये जो है याद रखिएगा। अब हम लोग चलते हैं आगे दोस्तों फाइनेंस निफ्टी पे, जिसकी जस्ट अगले वीक में एक्सपायरी भी होगी ट्यूसडे को। फाइनेंस निफ्टी बहुत बेहतरीन दोस्तों लेवल से जो है अपने आप को होल्ड करके रख रही है, इसमें अच्छी मूव बन सकती है। यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है फाइनेंस निफ्टी का अट्ठारह हज़ार तीन सौ इक्यावन और जो सपोर्ट है वो सत्रह हज़ार आठ सौ पैंतीस का है। अब फाइनेंस निफ्टी में भी देखेंगे तो आज हालांकि थोड़ी सी मोमेंट उस हिसाब से नहीं थी जिस हिसाब से जो है बाकी सब में आई है, क्योंकि H D F C twins जो है आज थोड़ा प्रेशर में थे, इसलिए जो है ये बहुत ज़्यादा रिकवर नहीं हो पाई। लेकिन अगर वो कल रिकवरी दिखाते हैं तो उसका सहारा यहाँ पे देखने को मिलेगा। बट फाइनेंस निफ्टी में एनी हाउ जब तक आप सत्रह हज़ार आठ सौ पचासी को ये ब्रेक ना करे तब तक सेल लोअर लेवल पे नहीं करना, अवॉइड करना है, बाइंड डिप करके चलना है, जो कि बेहतरीन लेवल सत्रह हज़ार नौ सौ पचास अठारह हज़ार के पास हो सकते हैं। अट्ठारह हज़ार पचास पचपन के ऊपर निकलने पे इसमें तेजी भी देखने को मिलेगी, जो अठारह हज़ार एक सौ से लेके दो सौ, दो सौ पच्चीस तक इसको लेके जा सकते हैं। तो फाइनेंस निफ्टी भी जो है बाइंड डिप सेटअप के साथ है, लेवल याद रखिएगा, उसके नीचे ही लो पे सेल करेंगे, अदरवाइज सेल करेंगे राइज पे, जो कि आने वाले टाइम में मैं लेवल अपडेट दूंगा। ट्यून रहिएगा, चैनल पे बने रहिएगा। अब आइए आगे बात करते हैं अपने स्टॉक्स की। उसके पहले मैं आपको जो है निफ्टी की जो स्ट्रेटजी मैंने दी है वो बता दूं कि निफ्टी में किस हिसाब से हमें पोजीशन जो है बनाई है, और आगे जो है अगर आप बनाना चाहते हैं, इच्छुक हैं तो आप बना सकते हैं। निफ्टी का भी मैंने पेयर कॉल जो है आज दिया हुआ है।
तो यहाँ पे क्या करना है, एचडीएफसी बैंक का भी दिया हुआ, अगर कॉल गलत भी जाएगी तभी भी प्रॉफिट होगा, ये याद रखिएगा। स्ट्रेटजी जो है इस टाइप की मैं बनाने की कोशिश करता हूँ और यही स्ट्रेटजी जो आपको देता हूँ। तो अगर आपको चाहिए तो आप भी चैनल पे जो है जुड़ जाइए, आपको डेली जो है स्ट्रेटजी ऐसी दी जाएगी। तो ये होल्डिंग कॉल है नेक्स्ट एक्सपायरी की, मतलब आप कल ले सकते हैं। इसमें आपको देखिए क्या करना है कि एक लॉट बाई करना है 17,750 की कॉल को एक सौ आठ रुपये में हमने बाई दिया है, और 17,950 की कॉल को जो है दो लॉट सेल कर देना है 88 में। तो टोटल हमारा सिर्फ बारह रुपये में जो है एक लॉट यहाँ पे मार्केट में स्टैंड हो गया पोजीशन। और मार्केट में अगर डायरेक्शन हमारी सही जाएगी तो हमें मैक्सिमम प्रॉफिट मिल जाएगा 17,900 तक, और अगर डायरेक्शन गलत भी जाएगी तो छोटा प्रॉफिट होगा लेकिन लॉस नहीं होगा। ब्यूटी यही स्ट्रेटजी के दोस्तों कि लॉस नहीं होगा, प्रॉफिट भले छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो एटलीस्ट कैपिटल आपका वाइप आउट नहीं होगा, आप बचे रहेंगे। इस स्ट्रेटजी का फायदा यही है। तो नेक्स्ट जो कॉल है दोस्तों स्टॉक वाइज वो है पहला टीसीएस, कहीं ब्रेकआउट की तैयारी में दिख रहा है। ये हमारे करंट बैच के कई सारे स्टूडेंट ने इसका चार्ट भी बना के भेजा है और उसमें से एक स्टूडेंट है प्रांजल, जिन्होंने भी चार्ट बनाया, काफी बेहतरीन है। सो मेरे रडार पे जो है आज आया हुआ है, कल के लिए 3477 के ऊपर नजर रखिए, 3465 के एसएल से। और वो जो बैच के जो स्टूडेंट है जिन्होंने निकाला है वो for your kind information December batch के स्टूडेंट हैं। तो दोस्तों मेहनत करने के बाद यही होता है कि जो कॉल मैं निकालने लगता हूँ या निकालता हूँ वो कॉल आपके भी रडार पे आने लगता है और उसमें प्रॉफिट होता है। आप कई लोग इसको ये चेक करेंगे कि पता नहीं कल चल रहा है कि नहीं, तो देखिए कल के चलने से मत चेक कीजिए, चेक कीजिए महीनों के चलने से। जरूर नहीं है कि ये कल जो कॉल है वो चलेगी, हो सकता है कि चल भी जाए, हो सकता है कि ना भी चले, लेकिन कॉल तो स्पॉट होने लगी ना। जैसा कि मैं हमेशा बताता हूँ कि मैं वही सिखाऊंगा जो मैं करता हूँ और जिस वे से मैं करता हूँ आप भी करोगे, दूसरों की तरह नहीं दोस्तों कि यहाँ पे स्ट्रेटजी मैं और यूज कर रहा हूँ और आपको स्ट्रेटजी कुछ और दे रहा हूँ, ये कहानी यहाँ पे नहीं चलती है। नेक्स्ट जो स्टॉक है दोस्तों वो है हमारा बीपीसीएल, जिसको हम सेल करेंगे 330 के नीचे और एसएल मेंटेन करेंगे 338। न्यूज में काफी अच्छा था, बजट में काफी अच्छा था ओएमसी के लिए, बट फिर भी स्टॉक ऊपर सस्टेन नहीं कर रहा, इसलिए ये लुकिंग यहाँ पे जो है थोड़ा सा वीक साइड है, इसलिए इसको हम सेल के लिए रडार पे लेके चले हैं। और उसके बाद जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है जिस Jindal steel, sorry JSW steel नहीं लिया हमने, जिंदल लिया हुआ है। अब इस कॉल को देने से पहले आपको एक चीज याद दिलाना चाहूंगा। आप लोगों को याद होगा जब BankNifty तिरालीस हजार से गिरी थी लास्ट वीक, और मैंने बताया था कि एक वर्ड होता है मार्केट में फेलियर ऑफ ब्रेकआउट, वही यहाँ पे भी हो रहा है दोस्तों। ये भी फेलियर ऑफ ब्रेकआउट का एक सिंबल मैंने निकाला हुआ है। 565 के नीचे सेल करेंगे 574 के सेल से। अगर ये कल 560 के नीचे क्लोज हो जाती है तो ये भी इसका जो है फेलियर ऑफ ब्रेकआउट होगा, याद रखिएगा। और ये फिर काफी अच्छे से गिरेगा, तगड़े से गिरेगा, जिसके टारगेट 520 के पहले और आगे जो है अगर गिरता है तो 480 485 तक के हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये भी फेलियर ऑफ ब्रेकआउट का एक अच्छा खासा नमूना बनेगा। आपको हमारी जो एनालिसिस है कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।